आज की वीडियो में आप सब को देखने को मिलेगा जिसका था आप सभी को बेस अबरी से इंतिजार लीजिए आ गया में फिर एक बार अरे तुझा आरी मजाक मजाक में बात कर रहा हूं मैडम भलिक की जो नहीं दिखाई दे रही थी कुछ दिन से कहीं भी पर शिदी दिल माने ना में आपको दिखाई दे चुका है एक न्यू एक्टर जिसकी वज़े से कहानी हो जाएगी सूपर डूपर तो सब पर करते हैं तफ्सिल से बार लेकिन उससे पहले रुको जारा सबर गरो मेरी यूट्यूब एमली और उनकी फैमली को इस जिनी की करके ज़रूर बताईएगा और अगर मैं अपनी की बात करूँ तो मैंने कोई भी नहीं बनाया है क्योंकि मेरा मानना है कि हम जैसे भी हैं बहता रहे तो बने रही है हमारे साथ करते हैं वीडियो का अगास इस छोटे से इंट्रो के हम चाहते हैं कि आप हमारे जीवन साथी बन जाए है है ऐसे नाने भरा की जिए इस जान की जो जान थी वह तो नहीं आया पर इस जान की जो जान है वह लोट आई है मैडम सर मैडम सर में लोट आई है और इस बात का सबत उनकी इंस्ट्रग्राम फोटो दे चुकी है इंस्ट्रग्राम की फोटो पर उन्हों ने लिखा आयम बैग जिसका मतलब है आयम बैग हसिना मलीक के आने से स्टोरी और भी इंट्रसिंग देखने को मिलेंगी लेकिन हाली में मुझे जो सबसे ज़्यादा स्टोरी पसंद आई वो गर्ल किट्नैपिंग की थी क्यूंके कॉमेडी के साथ सथ अगर सस्पेंस भी मिल जाए तो देखने का इंट्रस और भी बढ़ जाता है आप लोगों को अब तर सबसे ज़्यादा कौन सी स्टोरी पसंद आई कमेट्स में लिखकर बता दीजिएगा अब बात करते हैं जिद्धे दिल माने ना की यह अकेडमी है यह बिग बॉस हाउस मुझे समझ नहीं आता कोई भी कहीं भी किदर से भी आ जाता लड़के को बचाने लड़का आ गया और इन दोना के बिच कोई तीसरा आ गया करन शरगी मेरा फेर्विट एक्टर तो मुनामी मेरी फेर्विट करेक्टर है और इन दोना के बिच कोई तीसरा मुझे बिलकुल पसंद नहीं है लफ ट्राइंगल बहुत लोगों को पसंद आता है पर मुझे नहीं आप मैंसे किस-किस को पसंद और किस-किस को पसंद नहीं है लफ ट्राइंगल नीचे कमेंस में लिखकर ज़रा बता दीजिए